वो उसे घूर घूर कर देख रहे थे। उन्हें देखकर साफ पता चल रहा था कि वो गुंडे हैं। प्रियल उन्हें देखकर बहुत डर गई। कौन कौन हो तुम लोग और मुझे यहाँ लेकर क्यों आए हो? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? मेरी शादी है आज, प्लीज मुझे जाने दो।
अगर तुम्हें छोड़ना ही होता तो हम तुम्हें यहाँ लेकर ही क्यों आते?
क्या चाहिए तुम्हें मुझसे?
एक फोन कॉल।
मतलब?
अपने घर फोन करके कहो कि तुम ये शादी नहीं कर सकती।
क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं ऐसा क्यों कहूंगी?
कहना तो तुम्हें पड़ेगा, वरना।
उस गुंडे ने प्रियल के सर पर बंदूक तान दी, जिससे प्रियल बहुत डर गई। ऐसा क्यों कर रहे हो तुम लोग मेरे साथ और किसके कहने पर?
अपनी बकवास बंद करो और जो कहा है वो करो।
उस गुंडे ने फोन मिलाकर प्रियल को दे दिया। प्रियल की बात सुनकर सुभाष और रेखा दोनों शॉक्ड रह गए। उसके बाद उन लोगों ने जबरदस्ती मुझसे वो सब कहलवाया और कुछ दिनों तक मुझे कैद में रखा और आज अपने आप छोड़ दिया। आखिर किसने ये सब करके हमसे दुश्मनी निकाली है? हमने तो आज तक कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। रेखा ने आगे बढ़कर प्रियल को गले लगा लिया। माँ, प्रखर कैसा है? बहुत दुखी होगा ना वो मेरे जाने से। उसे फोन करके सारी बात बताती हूँ। प्रखर का नाम सुनते ही रेखा के चेहरे की हवाइयां उड़ गईं।
जिसने भी ये सब किया है मैं उन्हें सजा जरूर दिलवाऊंगा। मेरी दोनों बेटियों की जिंदगी इस वजह से बर्बाद हो गई।
दोनों बेटियों की? मतलब क्या हुआ नैना को और वो है कहाँ? सुभाष और रेखा ने एक दूसरे की तरफ देखा और दोनों चुपचाप खड़े हो गए। प्रियल के बार बार पूछने पर रेखा ने उसके गाल पे हाथ रखा और उसे सोफे पर बिठाया। प्रियल, अब मैं जो कुछ तुम्हें बताने जा रही हूँ उसे ध्यान से सुनना और प्लीज बात समझने की कोशिश करना। बात क्या है माँ? बेटा, जब उस दिन तुमने फोन पर कहा कि तुम नहीं आओगी तो मैं बहुत घबरा गई और उसी घबराहट में मैंने। घबराहट में क्या माँ? बताइए। मैंने नैना से प्रखर से शादी करने की भीख मांगी और मजबूरन उसे प्रखर से शादी करनी पड़ी। ये सुनते ही प्रियल के होश उड़ गए और वो बस पत्थर सी बनी वहीं बैठी रही। मुझे माफ कर दो बेटा, मेरे पास उस दिन और कोई रास्ता नहीं था सिवाय इसके। अगर मुझे पता होता तुम्हारे साथ ऐसा कुछ हुआ है तो मैं ऐसा कभी नहीं करती। पता नहीं भगवान ने क्यों मेरे ही हाथों मेरी दोनों बेटियों की जिंदगी खराब करवा दी। प्रियल की आंखों के सामने उसके और प्रखर के साथ बिताए पल गुजर गए। सुभाष और रेखा उसे समझाने की कोशिश कर रहे थे, मगर उसे तो मानो कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी।
प्रियल चुपचाप अपने कमरे में चली गई। उसने अंदर से दरवाजा बंद कर लिया और दरवाजे से टेक लगाकर जोर जोर से रोने लगी। बाहर सुभाष और रेखा अपनी बेटी की ऐसी हालत देख देख कर बहुत दुखी हो रहे थे, पर उनके हाथ में कुछ नहीं था। अगले दिन सुबह प्रियल अपने कमरे से बाहर आई। उसका चेहरा देखकर साफ पता चल रहा था कि वो पूरी रात रोई है। रेखा उसके पास आई और उसके कंधे पर हाथ रखा। तुम ठीक तो हो ना? मैं ठीक हूँ माँ, मैं प्रखर और नैना से मिलने जा रही हूँ।